बिहार के बाहुबली नेता Anand Mohan की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। जी हां, आपको बता दें कि जी कृष्णैया की पत्नी उनके रिहाई को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की थी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की है और सुप्रीम कोर्ट ने इस अर्जी पर सुनवाई करते हुए बिहार सरकार और Anand Mohan को नोटिस जारी किया है। हालांकि जी कृष्णैया की पत्नी की याचिका पर सुनवाई दो हफ्ते के लिए टाल दी गई है। आपको बता दें कि बिहार के Nitish सरकार ने कानून और नियमों में बदलाव करके Anand Mohan समेत 26 कैदियों को रिहा कर दिया था, जिसके बाद यह सवाल उठाया जा रहा है कि क्या वर्तमान में कानून के अंदर लाया गया बदलाव सालों पहले सुनाई गई सजा पर लागू होगा। इस मामले पर जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेके माहेश्वरी की बेंच सुनवाई कर रही है। कोर्ट ने बिहार सरकार से रिहाई की पूरी प्रक्रिया का रिकॉर्ड भी मांगा है। आपको बता दें कि सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा है कि सहरसा जिले के पुलिस अधीक्षक प्रतिवादी Anand Mohan को नोटिस की तामील सुनिश्चित करें। इस दौरान आईएएस एसोसिएशन ने कहा कि वर्तमान हालात से एसोसिएशन बुरी तरह से व्यथित है। उन्होंने हस्तक्षेप दायर किया है। सुनवाई करते हुए जस्टिस सूर्यकांत ने कहा कि हमने नोटिस जारी किया है, यदि यानी कि आईएएस एसोसिएशन को हस्तक्षेप करना है और हस्तक्षेप दर्ज करना चाहते हैं तो हम आपको हस्तक्षेप करने की अनुमति देंगे। इसके साथ ही कोर्ट ने एसपी जिला सहरसा को Anand Mohan की सेवा प्रभावित करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि रजिस्ट्री को निर्देश दिया जाता है कि याचिका की प्रति एसपी सहरसा को भेजी जाए। कोर्ट का निर्देश है कि Anand Mohan को सुपुर्दगी के लिए दस्तावेजों का पूरा सेट एसपी सहरसा को उपलब्ध कराया जाए। बता दें कि Anand Mohan की रिहाई के बाद से आईएएस अधिकारी जी कृष्णैया का परिवार लगातार Nitish सरकार के इस फैसले पर विरोध जता रहा है। Anand Mohan की रिहाई को जी कृष्णैया की बेटी ने दुखद बताया था। उन्होंने कहा था कि यह हमारे लिए ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए अन्याय है। आपको बता दें कि तेलंगाना में जन्मे आईएएस अधिकारी कृष्णैया अनुसूचित जाति से थे और वह बिहार में गोपालगंज के जिलाधिकारी थे। उन्नीस सौ चौरानवे में जब मुजफ्फरपुर जिले से वह गुजर रहे थे, इसी दौरान भीड़ ने पीट पीट कर उनकी हत्या कर दी थी। इस दौरान उन्हें गोली भी मार दी गई थी। आरोप था कि डीएम की हत्या करने वाली उस भीड़ को बाहुबली नेता Anand Mohan ने ही उकसाया था।